तो क्या हाल चाल भाई लोग, कैसे हो आप लोग? और गाइस अभी recently में ही nokia ने एक नया फोन india के अंदर लॉन्च किया है। गाइस यहाँ पे मैं बिल्कुल बातें नहीं कर रहा nokia x5 या फिर nokia x6 के बारे में। तो यहाँ पे मैं जिस फोन के बारे में बातें कर रहा हूँ उस फोन का नाम है nokia 3.1। और वैसे अभी तक तो आप लोगों ने काफी सारी वीडियोस ऑलरेडी देख रखी होंगी इस फोन के बारे में, आप लोगों को पता होगी इस फोन की स्पेसिफिकेशंस, इस फोन की प्राइसिंग। पर इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को देने वाला हूँ कुछ reasons to not buy nokia 3.1। तो स्टार्ट करते हैं बिना कोई बकवास की जल्दी से इस वीडियो को। मैं हूँ ऋषभ और आप लोग देख रहे हो rishav tech। तो सबसे पहले आप लोगों को ये बात पता होगी, अगर आप लोग मुझे पहले से फॉलो करते हैं, कि मैं हर रीजंस टू not bye वाली वीडियो में आप लोगों को पहले ही बता देता हूं कि यार किसी भी प्रोडक्ट को लेने से पहले कुछ चीज़ें होती हैं उस प्रोडक्ट के फेवर में और ऑफकोर्स कुछ चीज़ें होती हैं जो कि उस प्रोडक्ट के फेवर में नहीं होती हैं। अब आप लोग इस चीज़ को as a reasons to buy, reasons to not buy के तौर पर भी ले सकते हो। खैर अब जो भी है, अब ये बात आप लोगों के ऊपर आफ्टर और डिपेंड करती है कि आप लोगों को ये रीजंस फोन लेने से पहले जानने हैं या फिर फोन लेने के बाद। खैर अब जो भी है आगे बढ़ते हैं और अब बातें कर लेते हैं reason number one to not buy nokia 3.1। So guys यहाँ पे बातें करना चाहता हूँ इस फोन के डिस्प्ले के बारे में। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि nokia 3.1 में आप लोगों को देखने को मिल जाएगी एक 5.2 इंचेस की 18:9 डिस्प्ले एस्पेक्ट रेशियो वाली सिर्फ एक एच डी स्क्रीन, जो कि यार पर्सनली मुझे तो ऐसा लगता है कि आज की डेट पे किसी भी दस हज़ार रुपए में आने वाले फोन में आप लोगों को फुल एच डी स्क्रीन तो मिलना ही चाहिए, लेकिन इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। खैर अब जो भी है आगे बढ़ते हैं और अब बातें कर लेते हैं अगली रीजन के बारे में to not buy nokia 3.1। So guys यहाँ पे बातें करना चाहता हूँ इस फोन की परफॉर्मेंस के बारे में। मतलब यहाँ पे मुझे ढंग से याद नहीं आ रहा कि यहाँ पे प्रोसेसर कौन सा यूज़ किया गया है, पर फिर भी यहाँ पे आप लोगों को एक मीडियाटेक का M T six seven five zero नाम का एक प्रोसेसर है जो कि यूज़ में लाया गया है। आठ कोर का हाँ सी पी यू है, वन पॉइंट फाइव गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड है, लेकिन सच बताऊँ तो परफॉर्मेंस के मामले में बेकार है। यहाँ पे आप लोगों को कम से कम स्नैपड्रैगन 450 देखने को मिल सकता था इस फोन में, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पे कुछ बेंचमार्क्स है इस प्रोसेसर के, आप लोगों की स्क्रीन के सामने आप लोग देख सकते हो। खैर अब जो भी है आगे बढ़ते हैं और अब बातें कर लेते हैं अगली रीजन के बारे में to not buy nokia 3.1। So guys यहाँ पे बातें करना चाहता हूँ इस फोन की स्टोरेज वेरिएंट के बारे में। मतलब यार अभी तक मुझे इस बात का विश्वास नहीं हो रहा इस फोन में आप लोगों को दस हज़ार रुपये में सिर्फ एक सोलह जी बी की इंटरनल मेमोरी और दो जी बी की रैम देखने को मिलती है, जो कि सच बताऊँ तो अगर आप लोग फोन को मीडियम यूज भी करते हो तो एक महीने के अंदर फुल हो जाएगी। वो तो चलो अच्छी बात है कि यहाँ पे आप लोगों को माइक्रो एसडी का एक सपोर्ट देखने को मिल जाता है। खैर अब जो भी है आगे बढ़ते हैं और अब बातें कर लेते हैं अगली रीजन के बारे में to not buy nokia 3.1। So guys यहाँ पे बातें करना चाहता हूँ इस फोन के कैमरास के बारे में। चलो ठीक है, आठ मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाता है टू पॉइंट जीरो के अपर्चर वाला, तेरह मेगापिक्सल का ऑटो फोकस वाला बैक कैमरा देखने को मिल जाता है। मतलब चलो यहाँ पे तो कैमरा के बारे में ज्यादा बातें नहीं करूंगा, मुझे वैसे भी पता नहीं कि कैमरा क्वालिटी कैसी है इस फोन की, लेकिन भाई साहब यहाँ पे आप लोग सिर्फ सेवन ट्वेंटी पिक्सल्स तक की वीडियोस रिकॉर्ड कर सकते हो इस फोन के बैक कैमरा से। मतलब यार कम से कम यहाँ पे आप लोगों को टेन एटी पिक्सल्स तक की वीडियोस को तो रिकॉर्ड करने का ऑप्शन देखने को मिलना ही चाहिए था, लेकिन छोड़ो ऐसा कुछ नहीं है इस फोन में।
आगे बढ़ते हैं और अब बातें कर लेते हैं अगले रीज़न के बारे में to not buy Nokia 3.1। So guys यहाँ पे बातें करना चाहता हूँ सबसे बड़े रीज़न के बारे में इस फ़ोन को ना लेने की, मतलब इस फ़ोन की प्राइसिंग। दस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये में ऑलमोस्ट आप लोगों को ये फ़ोन देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे अगर आप लोग ऑनलाइन जाते हो तो redmi note 5, यहाँ पे Redmi Y two, Asus Zenfone Max Pro, Oppo Realme 1 जैसे फ़ोन्स आप लोगों को ऑलरेडी मार्केट में मौजूद देखने को मिल जाएंगे। तो यार अब मतलब आप लोग मुझे बताओ कि क्यों हम सब nokia 3.1 को ले, ये सारे फ़ोन्स को हम सब क्यों ना ले। यार मजाक नहीं कर रहा, ज़रूर आप लोग मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ। तो यार बस इस वीडियो में इतना ही था, उम्मीद है आप लोगों को ये रीजंस अच्छे लगे होंगे। और मेरी सलाह मानो तो यार प्लीज़ इस फ़ोन के बारे में भूल जाओ तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। खैर अब जो भी है, वीडियो अच्छी लगी है तो यार एक लाइक चपका के यहाँ से जाना। चैनल को अगर आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो यार क्या करे हो, जाओ सबसे पहले जाके उस लाल वाले बटन को दबाओ, नोटिफिकेशन बेल को भी आप लोग ऑन करके रखा करो, नोटिफिकेशंस आप तक पहुँचती रहेंगी। तो चलो फिर मिलता हूँ किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।